हेलो दोस्तों, MASTER STUDY CLASSES की इस ऑनलाइन दुनिया में मैं अरुण शर्मा एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। आज जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं, मैंने कल आपको बताया था अपनी वीडियो में कि पाषाण काल, पुरा पाषाण काल, नव पाषाण काल जो होते हैं उनके हमें जानकारी तो मिली है, लेकिन उसके लिखित अवशेष नहीं मिले हैं, अर्थात उनको हम पढ़ते हैं प्राग ऐतिहासिक काल में। आज जो हम पढ़ने वाले हैं आदि ऐतिहासिक काल का मैटर स्टार्ट करने वाले हैं और इसी क्रम में पहले पड़ाव पर हम आ चुके हैं और पहले पड़ाव को आज ही हम पार करेंगे और उस पड़ाव का नाम है सिंधु घाटी सभ्यता। देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता कोई भी चीज़ हम पढ़ते हैं तो सबसे पहले कार्बन पद्धति सी चौदह के आधार पर उसका समयकाल निर्धारण करते हैं। तो समयकाल, सिंधु घाटी सभ्यता का समयकाल, सिंधु घाटी सभ्यता का जो समयकाल होता है दोस्तों वो निर्धारित किया गया है 2350 ईस्वी पूर्व से। कब से बोलिए? 2350 ईस्वी पूर्व से 1750 ईस्वी पूर्व तक। 2350 ईस्वी पूर्व से 1750 ईस्वी पूर्व तक सिंधु घाटी सभ्यता का समयकाल निर्धारित कार्य किया गया है कार्बन पद्धति सी चौदह के आधार पर। सी चौदह कार्बन पद्धति है जिसके आधार पर कार्बनिक विधि से पुरानी जो चीज़ें हैं, अवशेष जो हमें प्राप्त हुए हैं, उनकी हमें पूर्ण रूप से कौन से काल की है लगभग स्टिक जानकारी प्राप्त होती है। देखिए, कार्बन पद्धति सी चौदह के आधार पर कब से कब तक निर्धारण किया गया है? 2350 ईस्वी पूर्व से 1750 ईस्वी पूर्व तक सिंधु घाटी सभ्यता का समयकाल माना गया है। इसी क्रम में हम देखते हैं कि भाई सिंधु घाटी सभ्यता की खोज कब की गई थी। तो सिंधु घाटी सभ्यता की खोज दोस्तों, सिंधु घाटी सभ्यता की जो खोज की गई थी उस खोज में देखिए मैं आपको बता देता हूँ, सिंधु घाटी सभ्यता की खोज की गई थी 1921 में। आपको याद रखना है, सिंधु घाटी सभ्यता की सर्वप्रथम खोज कब की गई थी? 1921 में की गई थी। कब की गई थी? 1921 में की गई थी और खोज करता थे दयाराम साहनी। खोजकर्ता कौन थे मित्रों? दयाराम साहनी ने सिंधु घाटी सभ्यता की खोज की थी और इनका सहयोग किया था एम एस वत्स ने।
एम एस वत्स का पूरा नाम है माधव स्वरूप वत्स। क्या नाम है? माधव स्वरूप वत्स। तो दयाराम साहनी ने किसकी खोज की थी? सिंधु घाटी सभ्यता की। और सिंधु घाटी सभ्यता की खोज में कौन से स्थान पर इन्होंने सबसे पहले उत्खनन प्रारंभ किया और वहां से सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेष प्राप्त किए दोस्तों? वो है हड़प्पा नामक स्थान। कौन सा स्थान है दोस्तों? हड़प्पा नामक स्थान से सिंधु घाटी सभ्यता की सर्वप्रथम खोज हुई थी। अर्थात सिंधु घाटी सभ्यता का यदि आप लोगों से, सिंधु घाटी सभ्यता का यदि आप लोगों से आधिकारिक नाम पूछा जाता है तो सिंधु घाटी सभ्यता का आधिकारिक जो नाम है वो हड़प्पा होगा। क्या होगा? वो हड़प्पा सभ्यता होगा। क्यों होगा? आप मेरे से पूछ सकते हैं कि सर ऐसा आप क्यों कह रहे हैं, आधिकारिक नाम हड़प्पा क्यों होगा, हम तो सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ते हुए आ रहे हैं। भैया इसका रीजन है कि किसी भी स्थान पर जिस सबसे पहले जो सभ्यता खोजी जाती है वही स्थान उसका आधिकारिक स्थान कहलाता है। ठीक है, तो सिंधु घाटी सभ्यता का आधिकारिक नाम क्या है? हड़प्पा सभ्यता है दोस्तों। क्या है? हड़प्पा सभ्यता है। यहाँ तक बात क्लियर हो गई। अब आगे चलते हैं। देखिए जो हड़प्पा सभ्यता है, तो देखिए मैं आपको एक बात और क्लियर कर देता हूं कि सिंधु घाटी सभ्यता के हमें जितने भी अवशेष मिले हैं या जितनी भी सभ्यताओं के स्थल मिले हैं जिन्हें हम नगर कहते हैं, क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी, वो किसी न किसी नदियों के किनारे से प्राप्त हुए हैं। और इनमें से जो ज़्यादातर नदियां हैं, इनमें से जो ज़्यादातर नदियां हैं वो सिंधु और उसकी सहायक नदियों के किनारे मिले। क्लियर है? अब देखिए जरा यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। हमने ये पता कर लिया कि भी सभ्यता की खोज की गई थी 1921 में, खोज करता था दयाराम साहनी और दूसरे कैंडिडेट जो थे वो थे एम एस वत्स, जिन्हें माधव स्वरूप वत्स कहा जाता है, और इन्होंने किसकी खोज की? हड़प्पा नामक स्थल की खोज की थी। तो यहां तक समझ में आ गया होगा। आगे देखिए, देखिए सिंधु घाटी सभ्यता किस प्रकार की सभ्यता है? तो सिंधु घाटी सभ्यता कांस्य युगीन सभ्यता है। करण लाल पेन दिखाई दे रहा है कि भाई? ठीक है, कैसा है? काशी युगीन सभ्यता है। कैसी सभ्यता है भाई? काशी युगीन सभ्यता है। काशी युगीन, अभी कासा क्या है यार? अरे अपने घरों में कासे के कचोले होते हैं, कासे की थालियां होती हैं ना, वही कासा है ये, है ना। तो काशी युगीन सभ्यता है। ये कैसे बनाया जाता है दोस्तों? तांबे और टिन को मिलाकर, तांबे और टिन को मिलाकर कांसा तैयार किया जाता। देखो उस समय की कितनी अच्छी विधियां खोज ली थी कि उन्होंने कांसे की खोज कर ली थी दोस्तों, है ना। ठीक है, तांबे और टिन का मिश्रण करना जान गए थे वो लोग, है ना। तो सिंधु घाटी सभ्यता किस कैसी सभ्यता थी, उसमें कौन सी धातु का सबसे ज्यादा प्रचलन था? कांसे का प्रचलन था। ये काशी युगीन सभ्यता है। ठीक है, अब देखिए जो सिंधु घाटी सभ्यता में लोग कौन सी धातु से परिचित नहीं थे, तो कौन सी धातु से परिचित नहीं थे? ये लोग लोहे से परिचित नहीं थे। ये लोग किससे परिचित नहीं थे दोस्तों? ये लोग लोहे से परिचित नहीं थे। लोहे की जो खोज हुई है उत्तर वैदिक काल में हुई है, आपको याद रखना है। लोहे की खोज कौन से काल में? पहले ऋग, ये सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ेंगे, फिर ऋग्वैदिक काल और फिर उत्तर वैदिक काल। वैदिक सभ्यता को भी दो पार्ट में पढ़ाया जाएगा, ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। ठीक है, अभी देखिए तो किसकी खोज नहीं हुई थी? ये लोग लोहे के बारे में नहीं जानते थे, आपको ये याद रखना है। क्लियर है? तो लोहे को जैसे वैदिक सभ्यता में लोहे को एक नाम दिया गया था, लोहे को श्याम अयस्क कहा जाता है वैदिक सभ्यता में। ये बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है, एसएससी कई बार यहाँ से पुटअप करती है एग्जाम में क्वेश्चन कि लोहे को वैदिक सभ्यता में क्या कहा जाता था? श्याम अयस्क कहा जाता था। पीतल को क्या कहा जाता था? पीत अयस्क कहा जाता था। तांबे को क्या कहा जाता था? लोहित अयस्क कहा जाता था। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आते रहते हैं एग्जाम में, अपन बार बार करते रहेंगे, इनको टेंशन ना लें। अब देखिए जो सिंधु घाटी सभ्यता है ये किस प्रकार की सभ्यता थी? भाई हमने देखा कि भाई कौन सी धातु थी, काशीयुगीन सभ्यता थी। दूसरी ये एक नगरीय सभ्यता थी, इसमें शहर बसे हुए थे, अर्थात ये शहरी या नगरीय सभ्यता थी। सिंधु घाटी सभ्यता कैसी सभ्यता थी दोस्तों? ये शहरी सभ्यता थी। क्लियर है? कैसी सभ्यता थी? देखिए शहरी सभ्यता थी। क्लियर है? अर्थात इसके जो नगर नियोजन था दोस्तों, सुपर गजब का नगर नियोजन था। और उस नगर नियोजन की सबसे अच्छी विशेषता क्या थी? उस नगर नियोजन की सबसे अच्छी जो विशेषता थी दोस्तों, उसकी जल निकास प्रणाली थी। भाई आजकल क्या होता है नगरों में हम देखेंगे, भाई हम जयपुर शहर की बात करते हैं, हम गुलाबी नगरी की यदि बात करें, गुलाबी नगरी जिसके वास्तुकार श्री विद्याधर भट्टाचार्य जी थे और जिसकी इंजीनियरिंग की थी उस समय के महान इंजीनियर मिर्जा इस्माइल ने, है ना। उनकी जो बनावट है ऐसी बनाई गई है कि आसपास जब भी बारिश होती है सारा पानी आके जयपुर के बीच में भर जाता है। आज हम इतनी टेक्नोलॉजियों में आगे हैं, लेकिन हमसे बहुत सारे शहरों का पानी बाहर नहीं निकाला जाता। ठीक है, लेकिन उस समय सिंधु घाटी सभ्यता के जो नगर थे ना दोस्तों, उसमें जल निकास प्रणाली इतनी सुपर थी कि बारिश हुई दस मिनट बाद ऐसा ही नहीं लगता था कि कहीं पानी भी है, सारा बाहर के तालाबों में जाके इकट्ठा हो जाता था।
ठीक है, अर्थात देखो सिंधु घाटी सभ्यता के नगरों की प्रमुख विशेषता क्या थी? जल निकास प्रणाली थी, वहां पर नालियां बनाई हुई थी। और एक और बहुत इंपॉर्टेंट विशेषता है कि वो कौन सी पद्धति पर बसे हुए थे। जो सिंधु घाटी सभ्यता के जो नगर थे ना मित्रों, वो कौन सी पद्धति पर बसे हुए थे? वो ग्रिड पद्धति पर बसे हुए थे। कौन सी पद्धति पर बसे हुए थे? वो ग्रिड पद्धति पर। सिंधु घाटी सभ्यता के जो नगर थे वो कौन सी पद्धति पर बसे हुए थे? वो ग्रिड पद्धति पर बसे हुए थे। अब ग्रिड पद्धति को क्या कहा जाता है? ग्रिड पद्धति को ऑक्सफोर्ड पद्धति भी कहा जाता है दोस्तों। क्या कहा जाता है? ऑक्सफोर्ड पद्धति भी कहा जाता है। क्लियर है? ग्रिड पद्धति को किस नाम से जाना जाता है? ऑक्सफोर्ड पद्धति के नाम से जाना जाता है। समझ में आ गया होगा। अब आगे देखिए, देखिए सिंधु घाटी सभ्यता मैंने आपको बताया। अभी आप सोचोगे सर ये ग्रिड क्या होता है, हमें तो ग्रिड समझ में नहीं आया। जब मैं आपको लेप्टीट्यूड और लॉन्गिट्यूड पढ़ाऊंगा, अर्थात अक्षांश और देशांतर पढ़ाऊंगा दोस्तों, उस समय बताया जाएगा कि पृथ्वी पर जो लेप्टीट्यूड और लॉन्गिट्यूड है जब आपस में काटते हैं तो कटा हुआ बिंदु ग्रिड कहलाता है। अर्थात सिंधु घाटी सभ्यता में एक दूसरे रास्ते चौराहे पर काटते थे। कहां पे काटते थे? और चौराहा जो पद्धति होती है उसे ग्रिड पद्धति कहा जाता है। क्या कहा जाता है उसे? ग्रिड पद्धति कहा जाता है। क्लियर हो गया होगा, कोई कंफ्यूजन नहीं है। देखिए अब आगे देखिए, चौराहा जो पद्धति होती है उसे क्या कहा जाता है? ग्रिड पद्धति कहा जाता है। अब हम आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा। सिंधु घाटी सभ्यता का हमने ये अभी देखो शुरुआत ही की है, बहुत लंबा चैप्टर चलने वाला है, तो दिल थाम थाम के बैठिए आराम से, है ना। थोड़ा सा इसको देखो, मैं आपको बता देता हूँ। सिंधु घाटी सभ्यता की हमने पहला पहला परिचय किया है कि हाँ भाई कब हुई, कहाँ हुई, क्या मामला था। सिंधु घाटी सभ्यता का क्षेत्रफल देखेंगे अब, है ना। तो सिंधु घाटी सभ्यता का क्षेत्रफल कितना है? तो सिंधु घाटी सभ्यता का क्षेत्रफल है बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर। देखिए बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर ये हमारी सिंधु घाटी सभ्यता का क्षेत्रफल है। कई बार गाइड वगैरह में आप पढ़ते हैं तो लगभग में दे दिया जाता है लगभग तेरह लाख वर्ग किलोमीटर।
क्या है? लगभग तेरह लाख वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल दिया जाता है लगभग में। तो आपको ये याद रहेगा, बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर अर्थात लगभग तेरह लाख वर्ग किलोमीटर पर हमारी सिंधु घाटी सभ्यता फैली हुई है। क्लियर है? सिंधु घाटी सभ्यता किस आकार में फैली है भाई, इसकी आकृति क्या है? भाई क्षेत्रफल तो पता चल गया भाई, आयताकार है या लंबवत है, है ना, या वर्गाकार है या वृत्ताकार है, है ना भाई, आरेख होते हैं, है ना, नदी के सहारे बसी हुई है, रेखीय आकार में बसी हुई है, किस प्रकार से बसी हुई है मेरे भाई, झील के चारों ओर बसी हुई है, वृत्ताकार कैसी बसी हुई है, ये पूछा जा रहा है। ठीक है, तो सिंधु घाटी सभ्यता ट्रायंगल के आकार में थी, त्रिभुज के आकार में बसी हुई है। सिंधु घाटी सभ्यता किस आकार में बसी हुई है दोस्तों? त्रिभुज के आकार में बसी हुई है, ट्रायंगल के आकार में बसी हुई है। कैसे आप कहोगे सर हम तो नहीं मानते, कैसे? देखो मैं मनाऊंगा यार। देखिए सबसे ऊपर वाला जो बिंदु है, जो सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे उत्तरी छोर है, ऊपर वाला, ऐसे देखेंगे देखो वो रहा, है ना, तो सबसे उत्तर वाला जो बिंदु है वो है दोस्तों मांदा। और मांदा मित्रों कहां पे है? जम्मू कश्मीर में। मांदा कहां पर है दोस्तों? जम्मू कश्मीर में। सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे ऊपर वाला स्थल जो मांदा है दोस्तों वो कहां पर है? जम्मू कश्मीर में है। कहां पर है बोलिए? जम्मू कश्मीर में है। सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल कौन सा है? मांदा। और मांदा कहां पर है बोलिए? जम्मू कश्मीर में है। ठीक है, और सबसे दक्षिणी स्थल जो है, ये देखिए, ये रहा सबसे दक्षिणी स्थल, और ये स्थल कहां पर है दोस्तों? ये वाला, तो इसे कहते हैं दाइमाबाद। ठीक है, कौन सा है? दाइमाबाद। ये स्थल कौन सा है दोस्तों? दाइमाबाद है। ठीक है, दाइमाबाद कहां पर है दोस्तों? महाराष्ट्र में है। ये आपको याद रखना है, महाराष्ट्र में है। दाइमाबाद कहां पर है दोस्तों? महाराष्ट्र में है। क्लियर है? सबसे जो पूर्वी स्थल है दोस्तों वो ये रहा, और ये है दोस्तों आलमगिरीपुर।
और आलमगिरीपुर है दोस्तों उत्तर प्रदेश में, यूपी में है। आपको ये याद रखना है, आलमगिरीपुर कहां पर है? उत्तर प्रदेश में है, यूपी में स्थित है। क्लियर है? और सबसे पश्चिमी जो स्थल है वो ये रहा दोस्तों, इसे कहते हैं दोस्तों सुतकागेडोर। और मित्रों सुतकागेडोर कहां पर है? बलूचिस्तान में है। तो अब देखिए आपकी जो सिंधु घाटी सभ्यता है वो ट्रायंगल के आकार की हो गई है मित्रों, अर्थात त्रिभुजाकार हो गई है। देखो कितना, देखो कैसे सेट किया इसको, है ना, कि उत्तर में स्थान कौन सा है? मांदा, जम्मू कश्मीर। दक्षिण में स्थान दाइमाबाद, महाराष्ट्र, ठीक है। पूर्वी स्थान आलमगिरीपुर, उत्तर प्रदेश, और पश्चिमी स्थान सुतकागेडोर बलूचिस्तान में है दोस्तों। देखिए मैं आपको एक बात बताता हूं, जो सिंधु घाटी सभ्यता के मैंने एक बताया था ज्यादातर जो नगर हैं वो नदियों के किनारे से प्राप्त हुए हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के जो ज्यादातर नगर हैं वो कहां से प्राप्त हुए हैं? किसी न किसी नदी के किनारे से प्राप्त हुए हैं। जैसे मैं आपको बात करके बताता हूं कि नंबर एक पर देखिए, हम वहां से शुरुआत कर लेते हैं, ठीक है। नंबर एक पर हम बात करें मांदा। नंबर एक पर कौन सा है? मांदा। दोस्तों मांदा कहां पर है? आपको पता है जम्मू कश्मीर में है। अब मैं ये स्थान को छोड़कर मैं आपको डायरेक्टली ये बताता हूं कि ये दोस्तों कौन सी नदी के किनारे है, कौन सी नदी के किनारे है। तो मांदा है दोस्तों चिनाब नदी के किनारे। मांदा कौन सी नदी के किनारे है मित्रों? तो मांदा है चिनाब नदी के किनारे है दोस्तों, याद हो जाएगा। मांदा कौन सी नदी के किनारे है? चिनाब नदी के किनारे है। नंबर दो पे दोस्तों अब बताइए नंबर दो पे कौन सा लिखूं मैं? दाइमाबाद लिख देते हैं, दाइमाबाद। मित्रों दाइमाबाद कौन सी नदी के किनारे हैं? तो दाइमाबाद है प्रवरा नदी के किनारे। आपको कि सर ये नदी तो पहली बार ही सुनी है हमने, कोई बात नहीं, पहली बार सुनी है तो अब एग्जाम में आएगी तब आप बार बार सुनेंगे, है ना। ये प्रवरा नदी के किनारे है। प्रवरा किसकी उपनदी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आपसे पूछेगा दाइमाबाद कौन सी नदी की उपनदी के किनारे है। शानदार क्वेश्चन दोस्तों। आजकल देखो एग्जामिनर को पता है कि राठ क्षेत्र के बच्चे वैसे ही बहुत सारी मेहनत करते हैं और आर्यव्रत तो वैसे ही अपने करिश्मे दिखाने पे तुला हुआ है ना। तो दाइमाबाद जो है ये कौन सी नदी की उपनदी के किनारे? प्रवरा किसकी उपनदी है? गोदावरी की उपनदी है। तो यदि उपनदी पूछे तो गोदावरी की उपनदी हो जाएगा, है ना।
भाई ये तो गोदावरी तो मेन नदी हो गई और ये क्या है? प्रवरा नदी उपनदी। तो क्वेश्चन क्या पूछा भाई, दाइमाबाद कौन सी नदी की उपनदी के किनारे है? तो क्या पूछ रहा है? मेन नदी पूछ रहा है। क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है? मेन नदी पूछ रहा है। और मेन नदी कौन सी है? गोदावरी। बात क्लियर। अब बात करें कौन सी नदी के किनारे? प्रवरा। ऑप्शन में यदि प्रवरा ना हो तो आप क्या करेंगे? गोदावरी नदी करेंगे। क्लियर है? महाराष्ट्र में। ठीक है। अगला जो ऑब्जेक्टिव आपसे पूछा जा सकता है वो रहेगा दोस्तों आलमगिरीपुर। आलमगिरीपुर दोस्तों, आलमगिरीपुर मैंने बताया था उत्तर प्रदेश में है और यह कौन सी नदी के किनारे है मित्रों? ये हिंडन नदी के किनारे है। कौन सी नदी के किनारे है ये? हिंडन नदी के किनारे है। आलमगिरीपुर कौन सी नदी के किनारे बताइए? हिंडन नदी के किनारे है। क्लियर हो गया। आलमगिरीपुर कौन सी नदी के किनारे है? हिंडन नदी के किनारे है। अब आलमगिरीपुर हमारा हो गया हिंडन नदी के किनारे। ठीक है। अब है सुत कागेडोर। मित्रों सुत कागेडोर बलूचिस्तान में है और ये दास्क नदी के किनारे है। कौन सी नदी के किनारे है दोस्तों? दास्क नदी के किनारे। अब आपको कि सर ये चार तो हमें पता था। देखिए अभी कुछ एक नगर और लिख देता हूं मैं, जैसे मैं अभी आपको बता देता हूं। नंबर पांच में कुछ एक इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लिख लेते हैं भाई। हड़प्पा, हड़प्पा कौन सी नदी के किनारे है दोस्तों? तो हड़प्पा है रावी नदी के किनारे। हड़प्पा कौन सी नदी के किनारे है मित्रों? रावी नदी के किनारे है हड़प्पा। क्लियर है। नंबर छह की यदि हम बात करें मोहनजोदड़ो, कौन सा है दोस्तों? मोहनजोदड़ो। और मोहनजोदड़ो कौन सी नदी के किनारे हैं? और मोहनजोदड़ो है दोस्तों सिंधु नदी के किनारे। कौन सी नदी के किनारे है दोस्तों? मोहनजोदड़ो कौन सी नदी के किनारे है? सिंधु नदी के किनारे स्थित है मोहनजोदड़ो नामक आपका जो प्रसिद्ध शहर है, जो जो सिंधु सभ्यता का, जो सिंधु सभ्यता का अब तक खोजा गया सबसे बड़ा सैंधव प्रदेश है, जो सिंधु सभ्यता का अब तक खोजा गया सबसे बड़ा सैंधव प्रदेश है दोस्तों, वो कौन सा है? मोहनजोदड़ो। कहां पर है? पाकिस्तान में है। सिंधु नदी के किनारे खोजा गया था, 1922 में खोजा गया था और इसके खोजकर्ता थे राखल दास बनर्जी। कौन थे? राखल दास बनर्जी। दोस्तों मोहनजोदड़ो का जो शाब्दिक अर्थ है वो होता है मृतकों का टीला। क्या होता है? मृतकों का टीला। जब इसका जो पार्ट आएगा अगला, उसमें हम क्लियर करेंगे मृतकों का टीला किसे कहते हैं। आगे देखिए नंबर सात है मोहनजोदड़ो हो गया। मोहनजोदड़ो के बाद देखते हैं रोपड़। दोस्तों रोपड़ कौन सी नदी के किनारे है? तो रोपड़ है पंजाब में सतलुज के किनारे। रोपड़ कहां पर है दोस्तों? पंजाब में है, सतलुज नदी के किनारे है रोपड़। कौन सी नदी के किनारे है? सतलुज नदी के किनारे अपना कौन सा है? रोपड़ स्थित है। ठीक है, अगला है दोस्तों आठ नंबर पे रंगपुर। और रंगपुर दोस्तों है मादर नदी के किनारे। रंगपुर कौन सी नदी के किनारे है दोस्तों? मादर नदी के किनारे है दोस्तों। कौन सी नदी के किनारे है? मादर नदी के किनारे है। अब देखिए दोस्तों नौ नंबर पे है बैराठ। बैराठ कौन सी नदी के किनारे है दोस्तों? बाण गंगा के किनारे है। कौन सी नदी के किनारे है दोस्तों? बाण गंगा नदी के किनारे है। बैराठ कौन सी नदी के किनारे है? बाण गंगा नदी के किनारे है मित्रों। कौन सी नदी के किनारे याद हो जाएगा? बाण गंगा के नदी के किनारे है। और दोस्तों दस नंबर पे जो है वो है राखी घड़ी। मित्रों राखी गढ़ी हरियाणा में है दोस्तों और ये सरस्वती नदी के किनारे है। राखी घड़ी कौन सी नदी के किनारे है दोस्तों? सरस्वती नदी के। आपको मैं बातें क्लियर कर देता हूं दोस्तों कि जो सरस्वती नदी के किनारे राखी गढ़ी स्थित है, ये स्थल भारत में सिंधु घाटी सभ्यता का अब तक खोजा गया सबसे बड़ा स्थल है। अब तक खोजा गया सबसे बड़ा स्थल है मित्रों। क्लियर हो गया। अब देखिए आगे, अब देखते हैं अपन कालीबंगा। कालीबंगा कौन सी नदी के किनारे है मित्रों? घग्गर नदी के किनारे।
कालीबंगा कौन सी नदी के किनारे है दोस्तों? घग्गर नदी के किनारे है। कालीबंगा जो नगर है मित्रों, कौन सी नदी के किनारे है? घग्गर नदी के किनारे। देखो कालीबंगा, काली से काला रंग, बंगा चूड़ियों का पर्यायवाची है मित्रों, अर्थात जहां से काले रंग की चूड़ियां प्राप्त हुई वो कालीबंगा है दोस्तों। ये राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में स्थित है कालीबंगा नामक स्थान। क्लियर है? अब देखिए आगे चलते हैं। धोलावीरा, जो धोलावीरा है दोस्तों कौन सी नदी के किनारे है? चलो ये बता दो, धोलावीरा कौन सी नदी के किनारे है? धोलावीरा दोस्तों लूणी नदी के किनारे है। चलो अगला आता है लोथल। लोथल दोस्तों गुजरात में है, धोलावीरा भी गुजरात में है, और लोथल है दोस्तों भोगवा नदी के किनारे। अभी थोड़े दिन पहले ssc gd का एग्जाम हो रहे थे, उसमें पूछ लिया गया था लोथल कौन सी नदी की उपनदी के किनारे है? लोथल कौन सी नदी की उपनदी के किनारे है? तो कौन सी है? लोथल जो है वो भोगवा नदी की, और भोगवा नदी किसकी उपनदी है, किसकी सहायक नदी है? साबरमती की सहायक नदी है दोस्तों। किसकी सहायक नदी है? साबरमती नदी की सहायक नदी है। क्लियर हो गया? अब आगे देखिए, चलो यहां पर एक मैंने क्लिक किया था धोलावीरा। जो धोलावीरा है ये दोस्तों गुजरात के अंदर है मित्रों। यहां पर संसार का सबसे प्राचीन स्टेडियम प्राप्त हुआ है हमें। तो संसार का सबसे प्राचीन स्टेडियम हमें कहां से प्राप्त हुआ है? धोलावीरा गुजरात से प्राप्त हुआ है। अब लोग सोचते हैं भाई यहाँ पर इस स्टेडियम में क्या खेलते थे। मैंने एक बार रेगुलर क्लास में पूछा कि बेटा यहाँ पर क्या खेलते थे, बच्चे का आंसर आ रहा है सर क्रिकेट खेलते थे, सर हॉकी खेलते थे, सर कबड्डी खेलते थे, कुश्ती करते थे, गिल्ली डंडा खेलते सर, कुछ भी बोलते हैं ना। लेकिन यहाँ पर दोस्तों पशुओं की लड़ाई करवाई जाती है। बेसिकली यहाँ पर सांड घुलाए जाते थे, सांडों की लड़ाई होती थी। ठीक है, ठीक है, जिसे अभी हम यहाँ पर कहते हैं बेसिकली सांडों की लड़ाई, जैसे स्विट्जरलैंड वगैरह में अब भी प्रमुख खेल के रूप में देखी जाती है, है ना। तो यही मनोरंजन का साधन था उस समय। सिंधु घाटी सभ्यता की देखो दोस्तों, आज तक हमने लिपि नहीं पढ़ी है। मैंने कहा था कि हम प्राग ऐतिहासिक काल पढ़ रहे हैं दोस्तों। क्या पढ़ रहे हैं? प्राग ऐतिहासिक काल पढ़ रहे हैं मित्रों। और जो प्राग ऐतिहासिक काल है, जो प्राग ऐतिहासिक काल है, उसके हमें लिखित अवशेष तो प्राप्त हुए हैं, लेकिन उन्हें पढ़ा नहीं जा सका है, लेकिन उन्हें पढ़ा नहीं जा सका है। क्लियर हो गया? तो सिंधु घाटी सभ्यता की यदि लिपि की बात करें कि आपसे पूछा जाए भाई सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कैसी थी, सर ने बताया नहीं कि आपको लिपि, तो आप कहेंगे कि सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि है भावचित्रात्मक, अर्थात हम इसे अज्ञात भी कह सकते हैं, भावचित्रात्मक या अज्ञात लिपि भी कह सकते हैं। समझ में आ गया? अब सिंधु घाटी सभ्यता में यदि हम बात करते हैं दोस्तों कि प्रमुख व्यवसाय क्या था, तो देखिए वैसे तो लोग हमारे प्राथमिक व्यवसाय पर ज़्यादा ध्यान देते थे क्योंकि वहाँ पर मोटर गाड़ियाँ तो थी नहीं दोस्तों, है ना। और प्राथमिक व्यवसाय पे सबसे पहले ध्यान दिया जाता था कृषि पर, उसके बाद आता था दोस्तों पशुपालन, उसके बाद आता है दोस्तों मछली पालन, ठीक है, और उसके बाद आता है आखेट करना, उसके बाद क्या आता है? आखेट करना। क्लियर है? मछली पालन करना, आखेट करना, ये क्रम मैंने लिखा है। तो यहाँ पर कृषि पर ज्यादा ध्यान देते थे। लेकिन देखो अगर आपकी बात व्यापार से हो रही है तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर व्यापार करते थे। ठीक है दोस्तों, मोहम्मद इकबाल ने एक बार कहा था, मिस्र मेसो यूनान मिट गए जहां से, कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी। मिस्र मेसो यूनान मिट गए जहां से, कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी। अर्थात मिस्र की सभ्यता खत्म हो गई, मेसोपोटामिया की सभ्यता खत्म हो गई, यूनान की सभ्यता भी खत्म हो गई, लेकिन हमारी सभ्यता के अवशेष आज भी जीवंत रूप से उपस्थित है। क्लियर है? देखिए इस सभ्यता के लोग अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे व्यापार कर, हमें कैसे पता चला? बोले सर आपने तो कहा था कि इसकी लिपि नहीं समझी जा चुकी है, लिपि नहीं पढ़ी जा सकी है। भाई अनुमान लगाया जा रहा है क्योंकि हमारे यहाँ का सूती कपड़ा मिस्र मेसोपोटामिया में मिला है यार। कहाँ मिला है? मिस्र मेसोपोटामिया में। क्लियर है? और उनकी मुद्रा हमारे यहाँ मिली है। तो ऐसा तो नहीं था कि हमने सूती कपड़ा वहां फेंक दिया और उन्होंने मुद्रा बदले में यहाँ फेंक दी। भाई या तो हमारा कोई व्यापारी वहां गया या वहां से कोई व्यापारी यहाँ पे आया। समझ में आ रही है? तभी तो व्यापार आपस में अदला बदली हुआ। अब मिस्र मेसोपोटामिया और भारत के बीच के व्यापारियों के बीच डिस्टेंस काफी हो गया। अब डायरेक्ट वहां पे जाएंगे तो हमें कोई पहचानेगा नहीं। तो यहां से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बनता है कि मिस्र मेसोपोटामिया और भारत के व्यापारियों के बीच बिचौलियों का काम कौन करता था, मध्यस्थ कौन था? तो दोस्तों मध्यस्थ थे बहरीन द्वीप के व्यापारी।
वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, कौन से द्वीप के व्यापारी? बहरीन द्वीप के व्यापारी इन सबके बीच मध्यस्थता के रूप में काम करते थे, बिचौलियों के रूप में काम करते थे। क्लियर है? अब देखिए आगे, अब हम आगे बढ़ते हैं। यहां तक क्लियर हो गया, कोई कंफ्यूजन नहीं है। देखो सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग थे, कौन थे भाई वो? कोई तो होंगे, जैसे हम वैदिक सभ्यता के हम लोग खड़े हैं भाई, आर्य लोग हैं, ठीक है, वैसे ही वैदिक सभ्यता के जो लोग थे वो थे द्रविड़ लोग। क्या थे दोस्तों? द्रविड़ लोग थे। सिंधु घाटी सभ्यता के मूल निवासी द्रविड़ जाति के लोगों को कहा जाता है। आपको याद रखना है दोस्तों, द्रविड़ जाति के लोग को कहा जाता है। क्लियर हो गया। अब आगे देखिए, जो सिंधु घाटी सभ्यता है, यहां पर बहुत सारे ऐसे अवशेष मिले हैं, जैसे मैं अभी आपको बता देता हूं कि सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत कौन सी प्राप्त हुई है। ठीक है, तो सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत यदि हम देखें तो विशाल अन्नागार है। क्या है दोस्तों? विशाल अन्नागार, जिसे दोस्तों धानागार भी कहते हैं। विशाल अन्नागार जिसे हम क्या कहते हैं? धानागार भी कहते हैं। क्लियर है? सिंधु घाटी सभ्यता के जो सब सबसे बड़ी इमारत है वो विशाल अन्नागार या धानागार हो गई। लेकिन इत्तफाकन आपसे पूछ लिया जाए कि सिंधु घाटी सभ्यता का, सॉरी, सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे बड़ी सामूहिक इमारत कौन सी थी? बात करें यदि सामूहिक इमारत की तो दोस्तों विशाल स्नानागार था। कौन सा था दोस्तों? विशाल स्नानागार। सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे बड़ी यदि हम सामूहिक इमारत की बात करते हैं तो सबसे बड़ी सामूहिक इमारत कौन सी हुई दोस्तों? विशाल स्नानागार, the great bath. अब आप कहोगे सर ये कहां से मिले हैं भाई? तो ये देखो, विशाल स्नानागार और विशाल अन्नागार ये दोनों ही मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुए हैं। कहां से प्राप्त हुए हैं? मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुए हैं। देखिए मैंने यहां पर एक कालीबंगा वर्ड लिखा था, कहां पे लिखा है भाई? हाँ ये रहा। कालीबंगा की यदि हम बात करें तो दोस्तों ये राजस्थान के हनुमानगढ़ में है। कालीबंगा जो नगर है वो कच्ची ईंटों से बना हुआ है। कैसी ईंटों से बना हुआ है मित्रों? कच्ची ईंटों से बना हुआ है। और कच्ची ईंटों से बना हुआ होने के कारण, कच्ची ईंटों से बना हुआ होने के कारण इसे क्या कहा जाता है दोस्तों? कच्ची ईंटों से बना हुआ होने के कारण इसे दीन बस्ती या गरीब बस्ती कहा जाता है। तो आपको याद रखना है कालीबंगा को, दीन बस्ती या गरीब बस्ती के नाम से जाना जाता है। कालीबंगा को किस नाम से जाना जाता है? दीन बस्ती या गरीब बस्ती के नाम से जाना जाता है, क्योंकि यहाँ के हम अनुमान लगा सकते हैं भाई कच्ची ईंटें थी, ईंट पकाने के भी बेचारों के पास पैसे नहीं थे, अनुमान तो कुछ भी लगा सकते हैं ना। कालीबंगा से दो हलों के अवशेष प्राप्त हुए हैं, दो दोहरे या दो हलों से जुते हुए खेतों के अवशेष, दोहरे हल बोल दें या दो हलों से जुते हुए खेतों के अवशेष बोल दें, कहां से प्राप्त हुए हैं? कालीबंगा से प्राप्त हुए हैं दोस्तों। कहां से प्राप्त हुए हैं? कालीबंगा से प्राप्त हुए हैं। समझ में आ गया होगा। यहां से लकड़ी से निर्मित नालियां प्राप्त हुई हैं। यहां से लकड़ी से निर्मित नालियां प्राप्त हुई हैं। तो कालीबंगा नामक स्थान से किस प्रकार की नालियां भी प्राप्त हुई हैं? लकड़ी से निर्मित नालियां प्राप्त हुई हैं। ठीक है, जो कालीबंगा है यहां से अग्नि वेदिकाएं भी प्राप्त हुई हैं दोस्तों। कालीबंगा से क्या प्राप्त हुई हैं दोस्तों? अग्नि वेदिकाएं भी प्राप्त हुई हैं। क्या प्राप्त हुई हैं? अग्नि वेदिकाएं भी प्राप्त हुई हैं। ठीक है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता का वह कौन सा स्थल है जहां लाल पत्थर से निर्मित साधु की मूर्ति प्राप्त हुई है। बड़ी बड़ी दाढ़ी वाले साधु कहां से मिले हैं दोस्तों? तो वह है हड़प्पा। यहां से दोस्तों हड़प्पा से स्वास्तिक चिन्ह भी प्राप्त हुआ है। हड़प्पा से क्या प्राप्त हुआ है दोस्तों? स्वास्तिक चिन्ह भी हमें प्राप्त हुए हैं। ठीक है, स्वास्तिक चिन्ह जिसे हम अपनी देहाती भाषा में साथिया कहते हैं, ये भी हमें प्राप्त हुए हैं। सिंधु घाटी सभ्यता का महत्वपूर्ण डॉकयार्ड क्या था? तो महत्वपूर्ण डॉकयार्ड था लोथल। देखो दोस्तों, लोथल एक महत्वपूर्ण बंदरगाह था जिसे जहाजों की गोदी भी कहा जाता है दोस्तों, जिसे जहाजों की गोदी भी कहा जाता है। क्लियर है? इसके अलावा यहां पर जहाज बनाने का कारखाना भी हमें, अवशेष भी हमें प्राप्त हुए हैं। सिंधु घाटी सभ्यता में चावल के अवशेष, चाल, चावल के अवशेष दोस्तों लोथल से, रंगपुर से और कालीबंगा से प्राप्त हुए। लेकिन चावल की भूसी चावल की भूसी के अवशेष हमें रंगपुर से प्राप्त हुए हैं दोस्तों। लेकिन एग्जामिनर और गहराई से पूछ ले कि चावल की खेती के अवशेष सबसे पहले कहां से प्राप्त हुए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों कि चावल की खेती के अवशेष हमें सबसे पहले कहां से प्राप्त हुए, तो वो हुए थे कोल्डिहवा से। चावल की खेती के अवशेष हमें कहां से प्राप्त हुए हैं दोस्तों? कोल्डिहवा, इलाहाबाद में पड़ता है, उत्तर प्रदेश के अंदर। देखा होगा कभी आपने, कहां पड़ता है? उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में कोल्डिहवा। यहां से सबसे पहले चावल की खेती के अवशेष हमें मिले थे। यदि सिंधु घाटी सभ्यता में सबसे पहले खेती की बात करें कि सबसे पहले ही खेती के अवशेष कहां से मिले, कोई फसल का नाम ना दे और पूछ लें कि खेती के अवशेष सबसे पहले कहां मिले, तो सबसे पहले खेती के अवशेष, सबसे पहले खेती के अवशेष दोस्तों मिले थे मेहरगढ़ से। 5000 ईस्वी पूर्व के खेती के अवशेष मिले हैं मेहरगढ़ से, ठीक है। और यहां से किसकी खेती के अवशेष मिले हैं दोस्तों? कपास की खेती के अवशेष मिले हैं। किसकी खेती के अवशेष मिले हैं दोस्तों? कपास की खेती के अवशेष मिले हैं। कहां से मिले हैं? मेहरगढ़ से। सबसे पहले कपास की खेती के अवशेष मिले हैं दोस्तों। यदि सबसे पहले खेती के अवशेष मेहरगढ़ से, किसकी खेती की गई थी? कपास की गई थी दोस्तों, ठीक है। किसकी की गई थी? कपास की की गई थी। तो यहां तक ये पार्ट आपको आसानी से समझ में आ गया होगा। कल मैं फिर मिलता हूं आगे की क्लास के साथ, और इसमें मैं आपको बताऊंगा कि कौन से स्थल के खोजकर्ता कौन थे और भी महत्वपूर्ण चीजें जो यहाँ से प्राप्त हुई हैं उसके बारे में हम लगातार अध्ययन करेंगे। लगातार जुड़े रहिए MASTER STUDY CLASSES के साथ। जय हिंद, जय भारत।